Hello Friends, स्वागत है आपका हमारी चैनल Maitree's Good Food में। आज की Recipe में हम बनाने वाले हैं आलू और bhindi की बहुत ही टेस्टी और चटपटी सब्ज़ी। आपने कई बार आलू और bhindi ki sabzi बनाई होगी, उसमें कई सारे मसाले भी डाले होंगे, लेकिन आज हम रूटीन मसालों से ही bhindi और आलू की सब्ज़ी बनाएंगे और खाने में बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बनेगी। तो चलिए देरी ना करते हुए जल्दी से इस Recipe को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम उसकी सामग्री को देख लेते हैं। मैंने 150 ग्राम bhindi और एक मीडियम साइज़ के आलू को कट कर लिया है। 4 चम्मच तेल ले लिया है, 2 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच धनिया जीरा पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच जीरा, 1 चम्मच लहसुन की पेस्ट और स्वाद के अनुसार नमक ले लिया है। सबसे पहले एक कढ़ाई के अंदर हम तेल डाल देंगे। तेल हमें इसमें ज़्यादा ही लेना है। 4 चम्मच तेल डालने के बाद अब इसमें हम जीरा डाल देंगे। जीरा अच्छे से पक जाए उसके बाद इसमें 1 चम्मच लहसुन की पेस्ट डाल देंगे। लहसुन अच्छे से पक जाए उसके बाद इसमें कट किया हुआ आलू डाल देंगे। यहाँ पर मैंने आलू को मीडियम कट कर लिया है और एकदम पतला कट किया है ताकि वो जल्दी से पक जाए। आलू डालने के बाद अच्छे से इन्हें एक बार चला लेंगे। उसके बाद इसमें हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। हल्दी पाउडर डालने के बाद हल्दी पाउडर को भी आलू में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हल्दी पाउडर अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद 5 मिनट तक लो फ्लेम पर हम इसे ऐसे ही पकने देंगे। 5 मिनट के बाद अब फिर से एक बार चला लेंगे और चेक कर लेंगे कि हमारा आलू पक गया है कि नहीं। आलू हमारा अच्छे से पक गया है। अब हम इसके अंदर bhindi डाल देंगे। bhindi को मैंने अच्छे से वॉश कर कर इस तरह बारीक टुकड़े कर लिए हैं। bhindi डालने के बाद हल्के हाथों से ही हमें bhindi को इस तरह आलू के अंदर मिक्स करना है। बिल्कुल हल्के हाथों से ही हमें इसे मिक्स करना है, वरना हमारी सब्ज़ी चिपचिपी बनेगी। करीबन 2 मिनट तक हम इसे ऐसे ही पकने देंगे और बीच-बीच में एक बार इसे चलाते रहेंगे। अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालने से bhindi हमारी जल्दी से पक जाएगी और अच्छे से नमक को इसमें मिक्स कर लेंगे। 2 मिनट तक ऐसे ही हम इसे लो फ्लेम पर पकने देंगे और बीच में एक बार चलाते रहेंगे। अब इसमें हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। अब मसाले डालने के बाद फिर से मसालों को अच्छे से इनमें मिक्स कर लेंगे। मसाले डालने के बाद लो फ्लेम पर 1 मिनट तक हम इसे इस तरह चलाकर हम पकने देंगे। मसाले अच्छे से पक गए हैं, हमारी सब्ज़ी बनके रेडी हो चुकी है। तो लीजिए, ये हमारी टेस्टी और लाजवाब bhindi और आलू की सब्ज़ी बन चुकी है। इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। इसके ऊपर आप बारीक कट किया हुआ हरा धनिया से गार्निश कर सकते हैं। ये सब्ज़ी रोटी के साथ, पराठे के साथ आप खा सकते हैं और उसके साथ आप कोई भी अचार और ठंडी ठंडी छाछ भी पी सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और लाजवाब लगती है। बिना कोई एक्स्ट्रा मसाला डाले हुए घर के रूटीन मसालों से ही हमें ये सब्ज़ी बनाई है। ये सब्ज़ी खाने में सच में बहुत ही टेस्टी बनती है। आप भी इसी तरह इस Recipe को अपने घर पे ज़रूर से ट्राई करें और हमें कमेंट में कहिए कि आपको हमारी ये Recipe कैसी लगी। अगर आपको हमारी ये Video पसंद आई हो तो Video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नए Video में, तब तक के लिए धन्यवाद।